योजना यह थी कि भारत और न्यूज़ीलैंड के बीच पहले दिन का खेल समाप्त होगा और हम आएंगे और आपको भारतीय टीम के शानदार प्रदर्शन के बारे में बताएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया और भारत और न्यूज़ीलैंड बेंगलुरु टेस्ट का पहला दिन बारिश के कारण धुल गया। अब सवाल उठता है कि इस बारिश की वजह से पहले दिन का खेल न हो पाने से किसे फायदा और किसे नुकसान हुआ, तो आइए आपको बताते हैं। देखिए, पहले दिन का खेल धुल गया। बेचारी न्यूज़ीलैंड टीम जो इससे पहले अफगानिस्तान के खिलाफ मैच खेलने आई थी ग्रेटर नोएडा में, वहां पर भी बारिश की वजह से पूरा मैच नहीं हो पाया और अब भारत के खिलाफ जो मैच खेलने आए हैं उसका प्रैक्टिस वाला दिन भी बारिश से धुल गया और पहले दिन का खेल भी बारिश से धुल गया। मतलब न्यूज़ीलैंड के आते ही बारिश आ जाती है। तेज बारिश के चलते खेल नहीं हो पाया। पूरा दिन बारिश होता रहा। बीच में कुछ समय के लिए बारिश रुकी, कवर्स हटाए गए, लेकिन फिर से बारिश शुरू हो गई। दिन का खेल रद्द कर दिया गया। अब दूसरे दिन से टेस्ट मैच शुरू होगा। पहले दिन के नब्बे ओवर थे, वह नहीं हो पाए और अब कोशिश की जाएगी कि लगभग अंठानवे ओवर का खेल रोज खेला जाए। टेस्ट मैच के लिए कोई रिजर्व डे नहीं है। अगर आप सोचते रहें कि इसके लिए कोई रिजर्व डेट है तो ऐसा नहीं है। अब भारत को चार दिन में ही मैच जीतना होगा क्योंकि पहला दिन बारिश के कारण खत्म हो गया। अगले चार दिनों में भी बारिश की संभावना है। सत्रह से बीस अक्टूबर तक बेंगलुरु में तेज बारिश का अनुमान है। अगर आप अपने फोन में जाकर चेक करना चाहें तो देख सकते हैं कि अगले चार दिन तक बारिश का पूर्वानुमान है और इक्कीस तारीख से धूप खिलने की संभावना है। इस स्थिति में पूरा मैच नहीं होगा और अगर ऐसा होता है तो भारतीय टीम को नुकसान होगा। डब्ल्यूटीसी पॉइंट्स फाइनल में इसका असर पड़ेगा। अब जो भी टेस्ट मैच होते हैं वे डब्ल्यूटीसी फाइनल में जगह बनाने के लिए होते हैं। अगर यह मैच नहीं होता है तो भारतीय टीम को पॉइंट्स टेबल का नुकसान होगा। फाइनल में जाने के लिए न्यूज़ीलैंड के खिलाफ तीन जीत जरूरी है और उसके बाद ऑस्ट्रेलिया को भी एक मैच में हराना होगा। अगर बेंगलुरु टेस्ट ड्रॉ होता है तो ऑस्ट्रेलिया में दो टेस्ट मैच जीतने होंगे। ड्रॉ की स्थिति में भारतीय टीम को अंक नहीं मिलेगा, बल्कि न्यूज़ीलैंड को भी पॉइंट्स मिलेंगे, यानी कि पॉइंट्स बढ़ जाएंगे, जिससे भारत को नुकसान होगा। फिर न्यूज़ीलैंड के खिलाफ अगले दो टेस्ट मैच जीतने होंगे और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पांच में से दो टेस्ट मैच जीतने होंगे। मौजूदा ऑस्ट्रेलिया टीम को देखकर यह चुनौती बड़ी लग रही है। डब्ल्यूटीसी फाइनल में पहुंचने की राह अब मुश्किल हो गई है। पिछले दो फाइनल में भले ही भारतीय टीम हार गई थी, लेकिन पहुंच तो गए थे। अगर इस बार बारिश के कारण मैच नहीं होता है तो ऑस्ट्रेलिया में जाकर भी दो टेस्ट जीतने होंगे और न्यूज़ीलैंड को यहां दो टेस्ट हराना होगा। हमारी यही उम्मीद है कि अगले चार दिन में थोड़ी बहुत बारिश हो जाए तो ठीक है, लेकिन पूरा मैच हो जाए और भारत इस मैच में जीत जाए। अगर ऐसा होता है तो भारत को ऑस्ट्रेलिया में सिर्फ एक मैच जीतना होगा, लेकिन अगर आगे के चार दिन भी बारिश से प्रभावित होते हैं तो डब्ल्यूटीसी के पॉइंट्स टेबल में भारतीय टीम को बड़ा नुकसान हो सकता है।